नॉर्मली देखा जाता है कि Cheque Bounce Case में कंप्लेनेंट का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है और जब भी एक्यूज्ड अगर कोर्ट में ये कहता है कि मैं पेमेंट जो है वो सारी देने के लिए तैयार हूँ या फिर मैं इसको कंपनसेट करने के लिए भी तैयार हूँ, तो भी कोर्ट यही कहती है कि आपने जो है वो सबसे पहले कंप्लेनेंट से बात करनी है, अगर वो मानता है तो ही हम इस केस को ख़त्म करेंगे या फिर कंप्लेनेंट की प्रेजेंस में या फिर कंप्लेनेंट की कंसेंट के साथ ही हम इस केस को सेटल करेंगे। तो उस सिचुएशन में भी जो है कोर्ट डायरेक्शन देती है अक्यूज्ड को कि आप पहले कंप्लेनेंट से बात करें। लेकिन आज की वीडियो में मैं एक ऐसी जजमेंट बताऊंगा आपको जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की Latest Judgment आई है और अभी एक हफ्ता पहले ही 2024 में ही वो जजमेंट आई है जिसमें ये बोला गया है कि अगर जो कंप्लेनेंट है वो केस में नहीं भी आता है या फिर उस केस को वो फर्दर प्रोसीड नहीं करता है या फिर कंप्लेनेंट की एब्सेंस में भी जो केस को ख़त्म किया जा सकता है। बिल्कुल आपने ठीक सुना कि एक्यूज्ड जो है वो कंप्लेनेंट की एब्सेंस में भी Cheque Bounce के केस को ख़त्म कर सकता है। सो फ्रेंड्स, मैं हूं एडवोकेट मोहित और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mohit Singh Ruhal. अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चेक से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, जिस जजमेंट में ये लॉ पॉइंट डिसाइड किया गया है उसका नाम है घनश्याम गौतम वर्सेस उषा रानी और 4 जनवरी 2024 को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की ये जजमेंट आई है कि आप कंप्लेनेंट की एब्सेंस में भी जो केस को खत्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस केस के फैक्ट्स जान लेते हैं। तो इस केस में जो चेक अमाउंट था वो था वन लाख फोर्टीन थाउजेंड, एक लाख चौदह हजार रुपये का जो चेक अमाउंट था और उसमें Cheque Bounce का केस चला। अब Cheque Bounce का केस चला तो ट्रायल कोर्ट ने जो एक्यूज्ड को कन्विक्ट कर दिया, एक्यूज्ड को सजा सुना दी। अब एक्यूज्ड गया अपील में सेशन कोर्ट में और वहां से भी जो उसकी कन्विक्शन थी उसको अपहेल्ड कर दिया कि इसकी जो कन्विक्शन है वो प्रॉपर है। अब सेशन कोर्ट में कन्विक्शन के बाद एक्यूज गया हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट में भी एक्यूज्ड को कन्विक्शन मिली, वहां पे भी उसको कन्विक्ट कर दिया गया कि आपने जो है वो पेमेंट देनी है कंप्लेनेंट को और साथ में ही कंपनसेशन और फाइन भी देना है जो भी ट्रायल कोर्ट ने अवार्ड किया है। तो अब इन बिटवीन जो है एक्यूज्ड कंप्लेनेंट के साथ एक समझौता कर लेता है और कॉम्प्रोमाइज डीड जो है वो भी तैयार कर लेता है 16 जनवरी 2018 को। सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी 2018 को एक्यूज्ड कंप्लेनेंट के साथ एक समझौता करता है और साथ में कॉम्प्रोमाइज डीड जो है वो भी एग्जीक्यूट करता है और उस पे कंप्लेनेंट के प्रॉपरली साइन करवाता है कि मैंने जो आपके साथ सेटलमेंट कर ली है एक लाख चौदह हज़ार रुपये में और मैंने ये जो अमाउंट है एक लाख चौदह हज़ार रुपये ये आपको दो इंस्टॉलमेंट में पे करना है और साथ में ही दो इंस्टॉलमेंट में पे कर भी दिया है। तो इस हिसाब से जो है वो कॉम्प्रोमाइज डीड तैयार की गई।
अब उसने दो इंस्टॉलमेंट में वो अमाउंट जो है वो कंप्लेनेंट को पे कर दिया, एक बार 80,000 और एक बार जो है 34,000। इस हिसाब से सारा का सारा जो अमाउंट है, चेक अमाउंट, जो भी फाइन या फिर कंपनसेशन है, वो इस हिसाब से कंप्लेनेंट एग्री हो गया और उसने ये अमाउंट ले लिया। अब पेमेंट आने के बाद कंप्लेनेंट ने जो एक्यूज्ड को इग्नोर करना शुरू कर दिया। अब एक्यूज्ड की जो कन्विक्शन थी हाई कोर्ट से, सेशन कोर्ट से और ट्रायल कोर्ट से भी। अब एक्यूज्ड ने एसएलपी डाली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में और कहा कि मेरी जो कन्विक्शन है उसको सेट असाइड किया जाए या फिर मेरे खिलाफ जो सेक्शन 138 की प्रोसीडिंग्स हैं उनको क्वैश कर दिया जाए, क्योंकि मैंने कंप्लेनेंट के साथ समझौता कर लिया है और मैंने जो अमाउंट है वो भी पे कर दिया है, जो भी फाइन था, कंपनसेशन था या फिर चेक अमाउंट था वो सारा मैं पे कर चुका हूँ। और साथ में उस पिटीशन के उसने वो कॉम्प्रोमाइज डीड भी लगाई जो उसने कंप्लेनेंट के साथ की थी और ये भी बताया कि कंप्लेनेंट जो है वो इतना अमाउंट लेने के लिए एग्री हो गया था और मैंने दो इंस्टॉलमेंट में ये अमाउंट पे कर दिया है, एक बार 80,000 एक बार 34,000। इस हिसाब से मैंने कंप्लेनेंट को पेमेंट कर दी है और उसके बाद ही उसने जो ये एग्रीमेंट जो कॉम्प्रोमाइज़ है वो साइन किया है प्रॉपरली रीड करके। तो अब यहाँ पर कंप्लेनेंट को काफ़ी सारे सम्मन और नोटिस दिए गए कि आप केस में अपियर हों और बताएं कि क्या समझौता हुआ है या फिर नहीं हुआ है, या फिर इस केस को कंटेस्ट करें कि जो एक्यूज ने एसएलपी डाली है। अब यहाँ पर कंप्लेनेंट नहीं आती क्योंकि कंप्लेनेंट जो थी उषा रानी, उसको चेक अमाउंट और कंपनसेशन मिल गया था जो कि उसका मेन मोटिव था या फिर मेन जो पर्पस था। तो उसको चेक अमाउंट या फिर कंपनसेशन मिलने के बाद उषा रानी ने एक्यूज को इग्नोर करना शुरू कर दिया था और जो भी केस में नोटिस सम्मन जो है उन पे भी वो कोर्ट में हाजिर नहीं हुई। तो यहाँ पर फाइनली जो है सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला कि कंप्लेनेंट का मेन मोटिव और पर्पस ये था कि उसको चेक अमाउंट या फिर फाइन या फिर कंपनसेशन जो है वो उसको मिल जाए, वो उसको मिल चुका है और प्रॉपरली इसके रिगार्डिंग जो कॉम्प्रोमाइज डीड साइन हो चुकी है और उसने रीड करके ही इस पे साइन किए हैं और ये जो कॉपी है वो इस एसएलपी के साथ भी लगी हुई है। तो यहाँ पर हमने नोटिस भी किए हैं, समन भी किए हैं और जो कंप्लेनेंट को अमाउंट भी मिल चुका है दो इंस्टॉलमेंट में। तो अब इस पिटीशन का कोई भी पर्पज़ नहीं रहता है। तो फाइनली जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक्यूज्ड के खिलाफ जो भी सेक्शन 138 ni act की प्रोसीडिंग्स थी उनको क्वैश कर दिया और उसको एक्विट कर दिया उस चार्ज से। और यहाँ पर यह भी बोला कि कंप्लेनेंट की एब्सेंस में भी जो Cheque Bounce का केस खत्म किया जा सकता है। सिर्फ उसके लिए दो कंडीशन है, एक ये कंडीशन जो भी चेक अमाउंट है या फिर ट्रायल कोर्ट ने जो फाइन या फिर जो कंपनसेशन लगाया है वो एक्यूज ने कंप्लेनेंट को पे कर दिया है। और इसके अलावा जो भी एग्रीमेंट है या फिर कॉम्प्रोमाइज डीड है वो कंप्लेनेंट के साथ एग्जीक्यूट हुई है और उसके प्रॉपर उस पर साइन है और पेमेंट जो है वो कंप्लेनेंट के अकाउंट में जा चुकी है या फिर उसको पे हो चुकी है। सो, इस सिचुएशन में भी जो एक्यूज के खिलाफ प्रोसीडिंग्स है उनको क्वैश किया जा सकता है अगर कंप्लेनेंट नहीं आता या फिर उस केस में अपीयर नहीं होता या फिर कंप्लेनेंट की एब्सेंस में भी इस केस को ख़त्म किया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, ये थी वीडियो जिसमें आपने जाना कि कंप्लेनेंट अगर केस में नहीं आता या फिर उसकी एब्सेंस है या फिर वो जानबूझकर इग्नोर करता है या फिर वो जो अमाउंट लेकर कोर्ट में पेश नहीं होता है तो भी Cheque Bounce के केस को कंप्लेनेंट की एब्सेंस में ख़त्म किया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चेक से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया कंटेंट इस चैनल पे आने वाला है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए किसी लीगल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.